Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बोन्स ऑफ हैंड, यानी हमारे हैंड में टोटल कितनी बोन्स होती हैं। मैंने ये टॉपिक इसलिए उठाया है कि फर्दर जो है हमको आगे हैंड की इमेजिंग देखेंगी, देखनी पड़ेगी। जैसे हम जनरल रेडियोग्राफी पढ़ते हैं तो उसमें हमको हैंड्स के, फुट के, चेस्ट के, पेल्विस के, स्कल के बहुत सारे व्यूज़ देखने पड़ेंगे। तो सबसे पहले कोई भी व्यू होगा तो यानी कोई भी बॉडी पार्ट होगा तो सबसे पहले हम उसका बोन पढ़ेंगे, मतलब उसके बोन पढ़ेंगे, ठीक है। तो इससे हम हमारे लिए इजी हो जाएंगे व्यूज़ पढ़ना। तो आज हम देखेंगे हैंड के बोन्स। तो सबसे पहले हमारे हैंड में टोटल 27 बोन्स होते हैं, टोटल 27 बोन्स होते हैं। और इसमें होते हैं हमारे Carpal, metacarpal और Phalanges. ये हमारे Carpal हो गया, ये हमारा metacarpal हो गया और ये हमारे Phalanges हो गए। Carpal हमारे 8 होते हैं, metacarpal जो हमारे होते हैं 5 होते हैं और Phalanges जो होते हैं हमारे 14 होते हैं। मतलब जो हमारे हैंड में टोटल बोन होते हैं वो होते हैं 27, जिसमें से 8 Carpal होते हैं, 5 metacarpal होते हैं और जो 14 होते हैं वो Phalanges होते हैं। उसके बाद अब हम एक एक करके सारे बोन्स को देखते हैं। सबसे पहले हमारे Carpal, जिसको हम रिस्ट बोन भी कहते हैं। तो ये जो टोटल 8 बोन होते हैं, मैंने पहले बताया कि Carpal जो होते हैं वो हमारे टोटल 8 बोन होते हैं, अरेंज्ड इन 2 रोज, प्रॉक्सिमल और डिस्टल। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं कि प्रॉक्सिमल क्या होता है और डिस्टल क्या होता है। प्रॉक्सिमल का मतलब होता है कि वो पार्ट जो आपके बॉडी के ओरिजिन के पास हो, वो पार्ट जो आपके बॉडी के ओरिजिन के पास हो। और डिस्टल का मतलब होता है वो पार्ट जो आपके बॉडी के ओरिजिन के दूर हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं ऐसे बताऊं, जो हमारा शोल्डर रीजन है वो हमारे बॉडी के ओरिजिन के प्रॉक्सिमल है, बट वहीं अगर हम अपने हैंड की बात करें तो हमारे बॉडी के ओरिजिन से डिस्टल है। इसको हम कैसे याद रख सकते हैं, जैसे प्रॉक्सिमल में पी है, P for proximal and P for pass, and distal में डी फॉर डिस्टल, मतलब डी फॉर डिस्टल और डी फॉर दूर। ओके, तो जो हमारे ईच रो हैं इसमें 4 बोन होते हैं, यानी प्रॉक्सिमल के रो में 4 बोन और डिस्टल के रो में 4 बोन। फिर से मैं बता देता हूँ कि Carpal में हमारे टोटल 8 बोन होते हैं। ये 2 रो में होते हैं, प्रॉक्सिमल रो में 4 बोन और डिस्टल रो में 4 बोन। वो मैं बताता हूँ कौन से कौन से बोन होते हैं। अब जैसे हम देखेंगे जो हमारी ये पिंक साइड है, पिंक में जो है वो हमारे प्रॉक्सिमल रो के Carpal Bone है और जो हमारे लाइट ब्लू में है वो हमारे डिस्टल रो के Carpal Bone. तो अगर हम देखें सबसे पहले स्कैफॉइड, ये हमारा ल्यूनेट, ये है हमारा ट्राइकॉन्ट्रम और ये हमारा पिसीफॉर्म। और वहीं हम डिस्टल में देखें तो सबसे पहले हमारा ये बोन, इसको हम कहते हैं ट्रेपेजियम। इसके बाद है हमारा ये बोन, इसको हम कहते हैं ट्रेपेजॉइड। ये है हमारा कैपिटेट और ये हमारा हैमेट। कैसे? ट्रेपेजियम, ट्रेपेजॉइड, कैपिटेट और हैमेट। फिर से मैं एक बार बता देता हूँ, प्रॉक्सिमल में स्कैफॉइड, ल्यूनेट, ट्राइकॉन्ट्रम, पिसीफॉर्म।
डिस्टल में capitate, trapezium, trapezoid, hamate. Okay, अब क्या आता है कि वाइवा में जो भी टीचर होता है वो सबसे पहले ये पूछेगा कि हमारे Carpal Bones कितने होते हैं और इसको सीरीज़ में सबका नाम बताओ। Carpal Bone तो सबसे पहले हमारे Carpal Bone होते हैं एट, ठीक है, मैंने बताया फोर प्रॉक्सिमल में होते हैं और फोर डिस्टल में होते हैं, ठीक है। अब इसको हम याद करें करना होता है हमको बेसिकली, और वो भी सीरीज़ में, तो इसके लिए एक न्यूमोनिक है, common mnemonic, she looks, she looks too pretty try to catch her. She looks too pretty, ये हमारा न्यूमोनिक है, she looks too pretty try to catch her, जिसमें हमारे शी में एस है स्कैफॉइड, लुक्स का L stand for lunate, to में T stand for triquetral, pretty में P stand for pisiform, and in tri T is trapezium, in two T is trapezoid, catch में सी कैपिटेट है और हेम हर में है, सॉरी हर में एच जो है हमारा हेमेट है। सो यही हो जाएगा हमारा scaphoid, lunate, triquetral, pisiform, trapezium, trapezoid, capitate, hamate. So ये न्यूमोनिक जो है बहुत आसान है और याद रखवा देता है मतलब Carpal Bone को। She looks too pretty try to catch her. Okay, उसके बाद आते हैं हमारे Metacarpal Bones के ऊपर। तो ये वाले जो है रेड, ये हमारे मेटाकार्पल्स बोन है। ओके, सो टोटल हमारे Metacarpal Bone होते हैं फाइव। एक टोटल जो हमारे Metacarpal Bone होते हैं वो होते हैं five. Conventionally numbered one to five from lateral to medial side. Lateral का मतलब क्या होता है, जो बॉडी पार्ट हमारे बॉडी के मिड लाइन से दूर हो वो लेटरल में कंसीडर किया जाता है पार्ट, और जो बॉडी पार्ट हमारे बॉडी के मिड लाइन के पास हो वो पार्ट मीडियल साइड में कंसीडर किया जाता है, ठीक है। So each metacarpal is a small long bone, ठीक है, जिसमें तीन पार्ट होते हैं, हेड, शाफ्ट और बेस। शाफ्ट और बेस, यानी जो हमारा Metacarpal Bone है ये एक लॉन्ग बोन है जिसमें हेड, शाफ्ट और बेस होता है। Metacarpal Bone कितने होते हैं, टोटल पाँच होते हैं। इसको कन्वेंशनली नंबर्ड किया जाता है one to five from lateral to medial side. Each metacarpal is a small long bone जिसके अंदर हमारा हेड, शाफ्ट और बेस होता है। उसके बाद आते हैं हम Phalanges पे। किस पे? Phalanges पे। So there are total fourteen phalanges, there are total fourteen phalanges in our hand. ये जो है ये वाले, ये और ये, ये हमारे टोटल Phalanges होते हैं। दो हमारे थंब में होते हैं, ये वाला और ये जैसे हमारे थंब में हो गए, और तीन जो है हमारे हर फिंगर में होते हैं, ये, ये और ये हमारे फिंगर्स में होते हैं। सो इसको हम जैसे नाम कैसे देते हैं मैं आपको बताता हूँ। इसको हम नेमिंग कैसे करते हैं, मैंने बताया जो पार्ट हमारे बॉडी के ओरिजिन से दूर हो उसको डिस्टल कहते हैं। तो अगर हम इस यहाँ पर देखें तो हमारे बॉडी के ओरिजिन के सबसे दूर कौन सा पार्ट है Phalanges का, ये वाला, तो ये डिस्टल हो गया, ये पास है, ये प्रॉक्सिमल हो गया, और इन दोनों के बीच में जो है वो मिडल हो गया। तो ऐसे ही सारे हमारे फिंगर्स में होते हैं, डिस्टल, मिडल और प्रॉक्सिमल। ओके, अब Phalanges जो होते हैं वो भी हमारे लॉन्ग बोन होते हैं जिसके अंदर हमारा बेस होता है, जिसके अंदर हमारा बेस होता है, हेड होता है और शाफ्ट होता है, ठीक है। तो मैंने बताया Phalanges जो होते हैं हमारे फोर्टीन होते हैं, दो जो है हमारे थंब में होते हैं और बाकी जो तीन है वो हमारे हर फिंगर में होते हैं। तीन में सबसे पहला आ जाता है, तीन में सबसे पहला क्या आ जाता है हमारा, तीन में आ जाता है सबसे पहला डिस्टल, फिर मीडियल और फिर प्रॉक्सिमल। ओके, उसके बाद हम बात करते हैं कि joints of hand and wrist, joints of hand and wrist. तो जैसे यहाँ पर देखो, अब जैसे ये हमारा रेडियस है, रेडियल है और ये हमारा अल्नर है। अब रेडियल बोन हमारे Carpal के साथ आर्टिकुलेट कर रहा है, Carpal के साथ आर्टिकुलेट कर रहा है, तो ये जो हमारी जॉइंट बनी इसको हम कहेंगे रेडियो Carpal जॉइंट, जिसको हम कॉमनली रिस्ट भी कहते हैं, ठीक है, रेडियो Carpal जॉइंट जिसको हम रिस्ट भी कहते हैं। उसके बाद ये जो है हमारी अल्नर साइड, सॉरी अल्नर है ये हमारा, ये हमारा Carpal के साथ आर्टिकुलेट हो रहा है, तो इसको हम कहेंगे अल्नर Carpal जॉइंट, ठीक है। अब ये हमारा जो है, ये है हमारा Carpal रीजन और ये जो है हमारा metacarpal है। तो Carpal और metacarpal जहाँ पर आर्टिकुलेट करते हैं उसको हम कहते हैं कार्पो metacarpal जॉइंट। क्या कहते हैं? कार्पो metacarpal जॉइंट, जहाँ पर Carpal और metacarpal आर्टिकुलेट करते हैं। उसके बाद हमारा जो metacarpal है और फेरेंजियल का बेस, किसका, metacarpal का हेड और फेरेंजियल का बेस जहाँ पर आर्टिकुलेट करता है उसको हम कहते हैं मेटाकार्पल फेरेंजियल जॉइंट। क्या कहते हैं? मेटाकार्पो फेरेंजियल जॉइंट, इसको हम नकल कहते हैं, नकल। उसके बाद ये वहीं पर है interphalangeal joint of thumb, same वैसे ही metacarpal का बे, metacarpal का हेड और फेरेंजियल का बेस आर्टिकुलेट कर रहे हैं थंब रीजन में, तो इसको हम कहेंगे interphalangeal joint of the thumb. उसके बाद, उसके बाद जैसे ये हमारा एक Phalanges है, अब एक यहाँ पर जॉइंट बन रहा है, एक यहाँ पर जॉइंट बन रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे? इंटरफेरेंजियल जॉइंट। क्या कहेंगे हम? इंटरफेरेंजियल जॉइंट। उसके बाद, उसके बाद देखो यहाँ पर, यहाँ पर ये क्या बोला था मैंने, इसको डिस्टल Phalanges बोला था और ये मीडियल है, तो इन दोनों के बीच में आर्टिकुलेशन हो रहा है, इसको नाम दिया गया है डिस्टल इंटरफेरेंजियल जॉइंट। यानी ये जो जॉइंट है वो हमारे बॉडी के ओरिजिन के दूर है, तो इसको हम क्या कहेंगे? डिस्टल फेरेंजियल, एक सॉरी सॉरी सॉरी, इसको हम क्या कहेंगे? डिस्टल इंटरफेरेंजियल जॉइंट। और ये वाला जो जॉइंट हमारा, ये वाला जॉइंट, ये हमारे बॉडी के ओरिजिन के पास है, ये हमारे बॉडी के ओरिजिन के पास है ये वाला पॉइंट, तो इसको हम कहेंगे प्रॉक्सिमल इंटरफेरेंजियल जॉइंट, ठीक है। अब ये सारे जॉइंट तो याद ही रखने हैं, मतलब ठीक है, पर इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जॉइंट है, इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट जॉइंट है वो हमारे पोजीशनिंग में जो है काम आता है और सेंटरिंग में काम आते हैं, वो जो है वो है वो सबसे इंपॉर्टेंट जॉइंट जो है, सबसे पहला है हमारा carpo metacarpal joint, metacarpal phalangeal joint और इंटरफेरेंजियल जॉइंट। इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, बट ये जो है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
सो गाइज़, आज की वीडियो में बस इतना ही। होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर आपको कहीं भी, भी कोई दिक्कत आई है, नहीं समझ में आया, तो आप कमेंट में मेरे को बता देना। और अगर आपको ये वाली PPT चाहिए तो मैंने इसको अटैच कर दिया डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लेना। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।